अब गाइस इन तीनों फोटो में आप एक डिफरेंस आपको नज़र आ रहा है, आपको अगर बता सकते हो तो नीचे कमेंट करके बताओ, आगे वीडियो में जरूर से बताने वाला हूँ। मोटो के अंदर एक ह्यूज बग्स है गाइस, मुझे पता नहीं है कैसे हो गया, डेफिनेटली वीडियो को आगे देखते रहो।
Hey guys, welcome back to the brand new video. My name is Abdas. Guys, आपके कहने पर मैं फिर से एक एक्सक्लूसिव Camera Test लेके आ गया हूँ Moto Edge 50 versus Honor 200 versus Vivo V40। इन दिनों का आपने Camera Test के लिए रिक्वेस्ट किया था एंड ट्रस्ट मी गाइस, आज आपके कहने पर मैं इस Camera Test को लेके आ गया हूँ। और गाइस प्लीज़ यार, आप अगर चैनल पे नए हो, क्या कर रहे हो यार, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन ऑन करो। गाइस आप खुद सोचो, इस सारे फ़ोन का मैं एक्सक्लूसिवली Camera Test इतना मेहनत करके खुद के पैसों से बाय करके तब आपको मैं वीडियोस देता हूँ और आप सब्सक्राइब सपोर्ट नहीं करते, ये तो बहुत बुरी वाली बात है गाइस। आप ही सोचो गाइस, मुझे कोई भी ब्रांड रिव्यू नहीं से नहीं करता है, तो फिर आप अगर मुझे सपोर्ट नहीं करोगे तो कैसे मैं आगे बढ़ पाऊँगा, कैसे और भी फ्यूचर में एक्सक्लूसिव ऐसे कॉन्टेंट दे पाऊँगा। मैं बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करता हूँ गाइस, तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन ऑन करना एंड लाइक कर देना वीडियो को। इस बात को जरा सोचना गाइस, एक जो बंदा है ऐसे एक्सक्लूसिव कंटेंट आपको दे रहा है। ओके, तो और ज़्यादा बकबक नहीं करेंगे, चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो।
ओके, सबसे पहले कैमरा सेटअप एंड इस फोन के अंदर आपको main sensor Sony L Y T seven hundred C देखने को मिलता है, फिफ्टी मेगापिक्सल का वॉइस एंड इस बजट में आपको टेन मेगापिक्सल का वॉइस के साथ एक थ्री एक्स टेलीफोटो लेंस भी दिया है एंड थर्टीन मेगापिक्सल का आपको एक अल्ट्रा वाइड कैमरा देखने को मिलता है जो कि मैक्रो का भी काम कर सकता है एंड सामने है थर्टी टू मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। बाकी Honor के अंदर आपको फिफ्टी मेगापिक्सल का मेन सेंसर देखने को मिलता है विथ वॉइस, उसके अलावा फिफ्टी मेगापिक्सल का आपको two point five X telephoto lens देखने को मिलता है एंड ट्वेल्व मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा देखने को मिलता है एंड फोन में भी आपको फिफ्टी मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। बाकी गाइस अगर मैं बात करूँ वीवो की, तो वीवो के अंदर आपको फिफ्टी मेगापिक्सल का मेन सेंसर देखने को मिलता है, फिफ्टी मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा देखने को मिलता है एंड गाइस फ्रंट में भी आपको फिफ्टी मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिलता है। बाकी गाइस ऑरा लाइट भी देखने को मिलता है, इसको आप एडजस्ट भी कर सकते हो वार्म एंड कोल्ड टोन में, जैसे गाइस आप देख सकते हो। और गाइस सबसे पहले हम करेंगे colour accuracy test and middle में है वीवो एंड राइट में है आप देख सकते हो मोटो एंड लेफ्ट में है जो Honor है वो। बाकी यहाँ पर तीनों ही थोड़ा बहुत कलर वगैरह को बूस्टेड करता है। यहाँ पर मैं सबसे ज़्यादा बूस्टेड मैं बोलूँगा वीवो को। बाकी एक बात बता दूँ गाइस, तीनों ही के अंदर आपको अलग अलग मोड्स वगैरह देखने को मिलता है। हाँ, जो वीवो है इसके अंदर आपको जाइस का नेचुरल मोड देखने को मिलता है, जिसको आप अगर ऑन कर देते हो तो फिर आपको स्लाइटली कम बूस्टेड कलर या फिर नेचुरल साइड में देखने को मिलेंगे। बट वो सब हम अप्लाई नहीं करेंगे, फ़ोन को पॉकेट से निकाल के ज़्यादातर लोग जिस तरीके से कैमरा को क्लिक करेंगे उस तरीके से एज सिंपल एज that रखेंगे। ओके, बाकी यहाँ पर गाइज आप देख सकते हो तीनों ही थोड़ा बहुत कलर को बूस्टेड करा है। यहाँ पर सबसे ज़्यादा मैं बूस्टेड बोलूँगा वीवो को। बाकी गाइज उसके बाद Honor भी काफ़ी थोड़ा बहुत दो बूस्टेड कर रहा है। बाकी यहाँ पर मोटो भी स्लाइटली बूस्टेड करा है। बाकी यहाँ पर अगर गाइज मैं आपको डिटेलिंग लेवल की बात करूँ तो यहाँ पर मैं बोलूँगा सबसे अच्छा डिटेलिंग लेवल यहाँ पर प्रोवाइड किया है, जैसे कि आप देख सकते हो Honor। उसके बाद मैं बोलूँगा जो मोटो एंड जो वीवो है वो मैं बोलूँगा दोनों ही Almost similar detailing level provide कर रहा है। ओके गाइस, तो अब यह है मैक्रो फोटोज एंड मैक्रो में मैं बोलूँगा वन ऑफ द बेस्ट यहाँ पर मुझे लग रहा है देख के ऑनर का। जैसे गाइस आप देख सकते हो कलर्स वगैरह भी अच्छा है, डिटेलिंग लेवल भी काफ़ी अच्छा है। उसके बाद मैं बोलूँगा मोटो का, मोटो का कलर थोड़ा सा नेचुरल साइड में हो गया है, बट डिटेलिंग लेवल मोटो का काफ़ी अच्छा है। बट वीवो के अंदर आप ज़्यादा पास तक नहीं जा सकते, इन दोनों में से काफ़ी कम पास जा सकते हो जैसे कि आप देख सकते हो। बट वीवो का डिटेलिंग लेवल इन तीनों में से सबसे कम लगा मुझे। ओके, बाकी वन ऑफ द बेस्ट मैं यहाँ पर बोलना चाहूँगा जो ऑनर है उसके बाद मोटो, उसके बाद वीवो। ओके गाइस, तो अब यह है अल्ट्रा वाइड कैमरा का फोटो। अब अल्ट्रा वाइड कैमरा में तीनों ही काफ़ी अच्छा अल्ट्रा वाइड कैमरा प्रोवाइड कर देता है। मेनली जो फर्क है कलर्स वगैरह में है। यहाँ पर मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा, जो ऑनर है उसका जो हाँ, फील्ड ऑफ व्यू है एंड जो वीवो है उसका फील्ड ऑफ व्यू स्लाइटली ज़्यादा है कंपेयर टू आप देख सकते हो मोटो। मोटो का फील्ड ऑफ व्यू उतना ज़्यादा नहीं है कंपेयर टू ये दोनों। सबसे ज़्यादा फील्ड ऑफ व्यू यहाँ पर मैं बोलूँगा ऑनर को, उसके बाद वीवो एंड सबसे कम यहाँ पर है मोटो। बाकी गाइस अगर मैं किसी भी रैंडमली किसी भी जगह पर अगर जूम करके आपको डिटेलिंग लेवल वगैरह दिखाता हूँ एंड यहाँ पर गाइज आप एक चीज़ देखो, सबसे ज़्यादा मैं बोलूँगा सबसे अच्छा डिटेलिंग लेवल यहाँ पर प्रोवाइड कर रहा है जो वीवो है वो। उसके बाद मैं बोलूँगा जो मोटो एंड जो ऑनर है वो सिमिलर डिटेलिंग लेवल प्रोवाइड कर रहा है। बाकी गाइज मेनली फ़र्क है कलर्स वगैरह में। कलर्स वगैरह एंड कलर्स वगैरह मुझे सबसे अच्छा लग रहा है जो ऑनर है एंड जो मोटो है, दोनों ही काफ़ी अच्छा कलर्स प्रोवाइड कर देता है। हाँ, वीवो का कलर मुझे थोड़ा सा वार्म साइड में लगा। आपका क्या ओपिनियन है नीचे कमेंट करके जरूर से बताना। ओके गाइस, तो अब यह है मेन सेंसर का फोटो एंड मेन सेंसर में तीनों ही कमाल का फोटो क्लिक कर सकता है। यहाँ पर मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा, जो vivo V40 actually scene को रिप्लिकेट किया है क्योंकि थोड़ा सा बारिश हुआ था एंड यहाँ पर आप दोनों देख सकते हो जो स्काई है वो थोड़ा सा येलोइश सॉरी थोड़ा सा ब्लूइश टोन को ऐड किया है, बट बारिश होने के बाद आपको पता है कि आसमान कैसा रहता है। तो यहाँ पर वीवो का कलर्स एक्यूरेसी काफ़ी मुझे अच्छा लगा, स्पेशली जो स्काई वगैरह है वो। बाकी गाइस अगर मैं डिटेलिंग लेवल की बात करूँ तो रैंडमली अगर किसी भी जगह पर मैं जूम करता हूँ तो फिर आप देख सकते हो गाइस डिटेलिंग लेवल के मामले में ऑलमोस्ट मैं बोलूँगा तीनों ही इक्वल है, तीनों के अंदर ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं है। यहाँ पर मैं अगर मुझे एक्चुअली चूज़ करना हो तो मैं सबसे ज़्यादा डिटेलिंग लेवल यहाँ पर मोटो लग रहा है, उसके बाद मैं बोलूँगा वीवो एंड सबसे कम है ऑनर डिटेलिंग लेवल के मामले में मेन सेंसर में। तो अब वैसे है इन तीनों ही का 2.5x टेलीफोटो लेंस का फोटो। अब यहाँ पर वन ऑफ द बेस्ट मैं बोलना चाहूँगा ऑनर को। एक तो ऑनर, सबसे पहली बात तो ऑनर के अंदर आपको ऑप्टिकल लेंस देखने को मिलता है 2.5x, इसीलिए आप डायनामिक रेंज वगैरह देख सकते हो, इन दोनों से काफ़ी अच्छा है। मैं आपको जूम करके दिखाऊंगा, लेकिन गाइस ये दोनों जो फ़ोन है वीवो एंड जो मोटो है दोनों ही डिजिटली जूम कर रहा है 2.5x में। यहाँ पर गाइस आप एक चीज़ देखो, यहाँ पर आप देखो आपको समझ में आ जाएगा, जो डार्कर पोर्शन है दोनों डिजिटली जूम किया है तो फिर आपको फ़र्क नज़र आ गया। मोटो एंड आप देख सकते हो जो मोटो है एंड जो वीवो है दोनों ही काफ़ी हद तक सिमिलर है एंड सबसे बेस्ट मैं बोलूँगा यहाँ पर ऑनर को 2.5x में। बट मोटो एंड वीवो के अंदर भी अगर आपको कंपैरिजन दिखाऊं तो फिर मुझे देख के ऐसा लग रहा है स्लाइटली मोटो का बेहतर है। यहाँ पर आप स्ट्रक्चर वगैरह देखो, आई होप कि आपको समझ आ जाएगा। एंड यहाँ पर वन ऑफ द बेस्ट तो मैं बोलूँगा जो ऑनर है इसको फाइव एक्स में। बट गाइस ये बदल भी नहीं भी वाला है, रुक जाओ। अब एक गाइस है जो मोटो है इसका थ्री एक्स एंड जो ऑनर है इसको मैंने टू पॉइंट फाइव एक्स पे ही रखा है। एंड वीवो के अंदर तो कोई सा भी टेलीफोटो लेंस नहीं है, इसके लिए वीवो का भी थ्री एक्स में कर, कर दिया है क्योंकि वीवो के अंदर मेन सेंसर ही है। ओके, इसको ही डिजिटली जूम कर रहा है, कोई भी टेलीफोटो लेंस नहीं है। एंड यहाँ पर मैंने क्यों रखा है ऑनर को टू पॉइंट फाइव एक्स में, क्योंकि मैं ऐसा देखना चाहता था कि टेलीफोटो लेंस का कैपेबिलिटी किसका अच्छा है। तो यहाँ पर ऑनर का भी two point five X telephoto lens, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। एंड हाँ, मोटो का मेनली थ्री एक्स का टेलीफोटो लेंस। अब यहाँ पर गाइज अगर मैं जूम करता हूँ एंड अगर आपको डिटेलिंग लेवल वगैरह दिखाता हूँ, आई अभी मुझे भी नहीं पता कि किसका अच्छा होगा। एंड यहाँ पर स्लाइटली मैं बोलूँगा मुझे देख के दोनों ही काफ़ी हद तक सिमिलर है। वीवो का बात तो छोड़ ही दो, वीवो पूरा नहीं कर पाएगा। बाकी इन दोनों में से मैं बोलूँगा स्लाइटली मोटो अच्छा है, बट ऑनर भी मतलब एकदम नेक टू नेक है। मैं बड़े कंप्यूटर स्क्रीन पर देख रहा हूँ तभी मुझे पता चल रहा है, बाकी ह्यूज कुछ डिफरेंस नहीं है। ओके, बाकी कैसे है इन तीनों ही का ten X photo and ten X में मैं बोलूँगा जो ऑनर है एंड जो मोटो है काफ़ी अच्छा, वन ऑफ द बेस्ट मैं बोलूँगा यहाँ पर मोटो को, जैसे गाइस आप देख सकते हो। एंड वीवो उतना अच्छा नहीं है, वीवो के बाद छोड़ ही दो। एंड यह है इन तीनों का twenty x zoom photo and यहाँ पर मैक्सिमम वीवो ट्वेंटी एक्स तक ही जूम कर सकता है। एंड वीवो का आप डिटेलिंग लेवल वगैरह देख सकते हो, सबसे पुअर है। ऑनर भी वीवो से अच्छा है, in fact one of the best मैं बोलूँगा मोटो को। इनफैक्ट गाइस ये है इन दोनों का thirty X zoom photo and thirty X पे मैं बोलूँगा ऑनर स्लाइटली मुझे बेहतर लगा compare to Moto. Moto maximum thirty X तक ही जूम कर सकता है। इनफैक्ट इनफैक्ट गाइस ये है ऑनर का fifty X zoom photo and Honor maximum fifty X तक जूम कर सकता है। ओके गाइस, तो अब यह है इन तीनों ही का हाई रेजोल्यूशन फोटो, मतलब तीनों ही के अंदर आपको पचास मेगापिक्सल का मेन सेंसर देखने को मिलता है। पचास मेगापिक्सल को ऑन करके मैंने फोटो क्लिक किया है। एंड यहाँ पर गाइस अगर मैं आपको जूम करके डिटेलिंग लेवल वगैरह दिखाऊँ तो यहाँ पर जो इंडियन आर्मी लिखा हुआ है, देखते हैं कि इसमें सबसे अच्छा है। एंड यहाँ पर मैं बोलूँगा इन तीनों में से मैं बोलूँगा वीवो एंड जो ऑनर है वो ऑलमोस्ट सिमिलर है, बट मुझे मोटो यहाँ पर थोड़ा वीक लगा, मोटो का डिटेलिंग लेवल जैसे गाइस आप देख सकते हो। तीनों में से मैं बोलूँगा वन ऑफ द बेस्ट मैं बोलूँगा जो ऑनर है एंड जो वीवो है दोनों ही ऑलमोस्ट सिमिलर है। बेस्ट बोलना गलत होगा, मतलब वीवो एंड जो ऑनर है ऑलमोस्ट सिमिलर है, बट ऑनर जो सॉरी जो मोटो है वो थोड़ा सा वीक है। ओके ओके गाइस, तो अब यह है सेल्फी एंड सेल्फी में मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा, तीनों ही कमाल का सेल्फी फ़ोटो खींच सकता है, बट इन तीनों में से अगर मुझे कोई सा भी एक पिक करना हो वन ऑफ द बेस्ट, तो मैं यहाँ पर बोलना चाहूँगा जो ऑनर का सेल्फी है वो मुझे वन ऑफ द बेस्ट लगा। यहाँ पर detailing level, colour, skin tone सब कुछ अच्छा है। इनफैक्ट गाइस वीवो का सेल्फी भी आप देख सकते हो, जो कलर्स वगैरह, जो स्किन टोन वगैरह है सब कुछ आप देखो गाइस कितना ज़्यादा अच्छा है। इनफैक्ट मैं बोलूँगा दोनों ही काफ़ी हद तक सिमिलर भी है, पर मुझे मोटो का सेल्फी उतना अच्छा मैं नहीं बोलूँगा। बाकी डिटेलिंग लेवल तीनों में ही बराबर का है, बट मोटो का स्किन टोन आप देख सकते हो थोड़ा सा आ, मोटो थोड़ा सा स्किन टोन को वाइट कर दिया है, आ, जो कि अननेचुरल सा थोड़ा बहुत लग रहा है, बट कुछ किसी लोगों को अच्छा भी लग सकता है। बट मुझे वन ऑफ द बेस्ट यहाँ पर डिटेलिंग लेवल की बात करूँ ऑनर की लगा। यहाँ पर Vivo and Honor almost similar क्लिक कर रहा है सेल्फी डिटेलिंग लेवल के मामले में। बाकी जो कलर्स वगैरह है वो मुझे थोड़ा सा ऑनर का पसंद आया। आ, बाकी वीवो का भी वन ऑफ द बेस्ट है। बाकी सेल्फी के डिपार्टमेंट में मैं बोलूँगा मोटो थोड़ा सा पीछे है। ओके गाइस, तो अब यह है पोर्ट्रेट फोटो एंड यहाँ पर गाइस एक शॉकिंग चीज़ मुझे देखने को मिला, वो तो आपको बताऊंगा ही, लेकिन गाइस उससे पहले यहाँ पर मेनली आपको तीनों ही वन एक्स पोर्ट्रेट में काफ़ी अच्छा पोर्ट्रेट फोटो क्लिक कर सकता है। यहाँ पर गाइस अगर मैं आपको जूम करके डिटेलिंग लेवल वगैरह दिखाता हूँ तो फिर आप देख सकते हो जो ऑनर है एंड जो वीवो है काफ़ी अच्छा डिटेलिंग लेवल भी प्रोवाइड कर देता है। मोटो की भी काफ़ी अच्छा डिटेलिंग लेवल प्रोवाइड कर देता है। बट मोटो के अंदर गाइस मुझे एक अजीब सा चीज़ देखने को मिला। आप इस साड़ी वगैरह को देखो कि मोटो कुछ अजीब सा बना दिया है, ये एक ही मतलब साड़ी है, बट यहाँ पर आप देखो जो स्ट्रक्चर है ये मोटो क्या बना दिया है इसको, इसको देख के लग रहा है कुछ अलग ही स्ट्रक्चर वगैरह है। ये कैसे मोटो क्रिएट कर दिया मुझे पता नहीं, बट गाइस ये आपको देखने को मिल रहा है मोटो के अंदर। ये शायद से कुछ बग्स है जो कि मोटो को डेफिनेटली जल्द से जल्द ठीक करना पड़ेगा। ये मैंने इस टाइप का बग्स मुझे इससे पहले किसी भी और फ़ोन में देखने को कभी नहीं मिला। बाकी मैं वन एक्स पोर्ट्रेट में तीनों ही काफ़ी अच्छा है, जैसे कि आप देख सकते हो डिटेलिंग लेवल वगैरह, एज डिटेक्शन वगैरह मेनली जो फर्क है वो स्किन टोन में है। आपको कौन सा फोटो अच्छा लगा नीचे कमेंट करके जरूर से बताना। ओके गाइस, तो अब ये है एक और पोर्ट्रेट फोटो एंड इन तीनों ही ने कमाल का गाइस पोर्ट्रेट फोटो खींच सकता है। अब आपको एक चीज़ बता देता हूँ, ये गाइस है मोटो का थ्री एक्स प्रॉपर, ये है वीवो का टू एक्स एंड जो ऑनर है इसका है टू पॉइंट फाइव एक्स। एंड यहाँ पर गाइस तीनों ही कमाल का पोर्ट्रेट फोटो क्लिक कर सकता है, जैसे गाइस आप देख सकते हो। एंड यहाँ पर गाइस जो वीवो है वो डिजिटली जूम कर रहा है टू एक्स में, इन दोनों के पास प्रॉपर थ्री एक्स आपको लेंस देखने को मिलता है। एंड गाइस ट्रस्ट मी, आप एक चीज़ देखो, अगर मैं तीनों को ही अगर मैं जूम करके आपको दिखाता हूँ तो फिर गाइस आप यहाँ पर एक चीज़ देखो, कमाल का लग रहा है यार मोटो। मोटो का गाइस आप फोटो देखो, मतलब मोटो का जो थ्री एक्स पोर्ट्रेट लेंस दिया है प्रॉपरली कमाल का लग रहा है। वीवो को बीट कर रहा है एक छब्बीस हज़ार का फ़ोन ऐसा मुझे देख के। बाकी आ, जो मोटो का जो स्किन टोन है वो थोड़ा सा आप देख सकते हो थोड़ा सा गोरा बना दिया है, वीवो भी थोड़ा सा गोरा बना दिया है। वीवो के अंदर आप देख सकते हो डिटेलिंग लेवल बहुत ही कम है, जैसे कि आप देख सकते हो इनफैक्ट स्किन स्मूथनेस को भी ऐड कर दिया, कर दिया है। But one of the best यहाँ पर अगर मैं बात करूँ स्किन टोन की, कलर्स की, बैकग्राउंड ब्लर की, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर सबसे ज़्यादा बैकग्राउंड ब्लर आपको देखने को मिल रहा है मोटो के अंदर, क्योंकि मोटो के अंदर थ्री एक्स है। बाकी one of the best skin tone guys आप देख सकते हो ऑनर प्रोवाइड कर रहा है। तो मैं वन ऑफ द बेस्ट बोलना चाहूँगा इन तीनों फोटो में से मुझे लग रहा है ऑनर, ऑनर का डिटेलिंग लेवल भी गाइज आप देख सकते हो इन तीनों में से सबसे अच्छा है। इनफैक्ट मोटो का डिटेलिंग लेवल भी आप देख सकते हो वन ऑफ द बेस्ट है। बाकी मोटो का भी स्किन स्मूथनेस थोड़ा सा ऐड कर दिया है। बाकी वीवो का डिटेलिंग लेवल उतना अच्छा नहीं है, वीवो सबसे कम है, वन ऑफ द बेस्ट मैं बोलना चाहूँगा ऑनर को, उसके बाद मोटो को, एंड सबसे कम मैं बोलना चाहूँगा यहाँ पर वीवो को। गाइज वीवो कैमरा सेटिंग स्मार्टफोन के लिए बड़ा उछलता है, बट रियलिटी आप देख सकते हो। सो अब गाइस है नाइट मोड फोटो। अब यहाँ पर गाइस एक चीज़ ध्यान देना, मतलब ध्यान से सुनना। सबसे पहली बात तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा एक्सपोजर लेवल को काफ़ी अच्छे से हैंडल किया है वीवो।
वीवो थोड़ा सा ब्राइट फोटो आया है। यहाँ पर सबसे कम एक्सपोजर लेवल मुझे दिखाई दे रहा है ऑनर के अंदर। And guys Moto low light में उतना अच्छा नहीं है जैसे कि आप देख सकते हो। बाकी मेनली वीवो एंड अगर मैं ऑनर की बात करूँ तो ऑनर का डिटेलिंग लेवल गाइस आप देखो सबसे ज़्यादा है। I don't know आपको कितनी अच्छी तरीके से दिखाई दे रहा है, जरूर से साइज़ करूँगा टेन एटी पी में देखना, और वीवो का तुलना में भी ऑनर का जो डिटेलिंग लेवल है सबसे ज़्यादा है। बाकी वीवो दो नंबर पे आता है एंड सबसे कम यहाँ पर है मोटो, जैसे गाइस आप देख सकते हो।
ओके गाइस, तो अब ये है इन तीनों ही का फ़ोन कैमरा का वीडियोग्राफी। एक चीज़ मुझे अच्छा लगा कि तीनों ही फ़ोन के अंदर आपको फ़ोन कैमरा में भी फोर के का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। कलर स्किन टोन वगैरह किसका अच्छा लग रहा है आप नीचे कमेंट करके बताइए। बाकी एक बार अगर मैं आपको दौड़ के थोड़ा बहुत स्टेबलाइजेशन वगैरह दिखाता हूँ तो आप देख सकते हो ठीक ठाक स्टेबलाइजेशन तीनों ही फ़ोन आपको फ़ोन कैमरा में प्रोवाइड कर देता है। आप नीचे कमेंट करके बताइए किसका आपको अच्छा लगा।
ओके गाइस, तो अब यह है इन तीनों ही का फोर के वीडियो सैंपल। यहाँ पर तीनों ही काफ़ी अच्छा मैं बोलूँगा। यहाँ पर मोटो के अंदर गाइज मैं बोलूँगा ए आई स्टेबलाइजेशन वगैरह दिया है, इसकी वजह से moto edge fifty pro से तो काफ़ी अच्छा मुझे लगा, स्टेबल लगा फुटेज, क्योंकि जो moto edge fifty pro था उसके अंदर बहुत ज़्यादा जिटरनेस, बहुत ज़्यादा फ्रेम ड्रॉप होता था, उसके तुलना में कम है। बाकी गाइज अगर मैं बात करूँ कलर्स वगैरह की तो यहाँ पर वीवो कलर्स को सबसे ज़्यादा बूस्टेड करा है। मैं one of the best colour Honor को बोलना चाहूँगा एंड मोटो का कलर भी ठीक ठाक है, उतना अच्छा मुझे नहीं लगा मोटो का वीडियो। बाकी गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो फोकसिंग टेस्ट करा था, यहाँ पर तीनों ही फ़ोन काफ़ी अच्छे से फोकसिंग वगैरह को भी हैंडल कर लेता है। बाकी गाइज यहाँ पर मोटो के अंदर थोड़ा सा दौड़ने पर आप देख सकते हो जेली इफेक्ट वगैरह आपको देखने को मिल सकता है। बाकी ऑनर एंड वीवो के अंदर ये प्रॉब्लम मुझे उतना ज़्यादा देखने को नहीं मिला। ओके गाइस, तो अब यह है इन दोनों ही का पोर्ट्रेट वीडियो। दोनों ही काफ़ी अच्छा पोर्ट्रेट वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है, मेनली फ़र्क है कलर्स वगैरह में, बाकी एज डायरेक्शन दोनों ही का ठीक ठाक मैं बोलूँगा। ऑनर का फुटेज मुझे स्लाइटली अच्छा लग रहा है, ऑनर का फुटेज में थोड़ा सा वार्म टोन देखने को मिल रहा है, वीवो के फुटेज में थोड़ा सा कोल्ड टोन देखने को मिल रहा है। बाकी guys Moto Edge fifty series के कोई भी फोन में पोर्ट्रेट वीडियो मोटो ने प्रोवाइड नहीं किया है, पता नहीं क्यों नहीं किया है, बट नहीं है। बाकी इन दोनों में मुझे ऑनर का फुटेज स्लाइटली अच्छा लग रहा है, आपको किसका अच्छा लगा नीचे कमेंट करके जरूर से बताना।
वही गाइस, तो देख लिया वीडियो। मैं आशा करता हूँ आपका आज का जो वीडियो है बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है। क्या ओपिनियन है नीचे कमेंट करके जरूर से बताना। मैं हर एक कमेंट पढ़ता हूँ, हर एक कमेंट का रिप्लाई भी चुन चुन कर करता हूँ, एक बार कमेंट करके देखो। तो बस गाइस मेरे वीडियो में मेरा पूरा अंत तक साथ देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बाय।